Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I am Abhishek Gaurav from IIT BHU. तो दोस्तों, हम medieval history को देख रहे हैं, उसके लेक्चर्स को देख रहे हैं। अब पिछले वीडियो में मैंने आपको delhi sultanate में जो भी रूलर्स वगैरह थे या फिर जो भी डायनेस्टीज थी, तो उन सभी के बारे में हमने एक बार ब्रीफली डिस्कस कर लिया, देख लिया ऊपर ऊपर से। अब हम उन सभी पार्टिकुलर जो भी डायनेस्टीज थे उन सभी के बारे में देखेंगे, उन सभी डायनेस्टीज को पढ़ेंगे एक एक करके, और उनमें जो भी इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं उनको हम डील करेंगे, उनके बारे में जानेंगे, समझेंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब जैसा कि हमने देखा delhi sultanate 1206 से लेके 1526 तक delhi sultanate का यहाँ पे ये रहा। अब हम आगे देखते हैं slave dynasty को पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो डायनेस्टी था वो slave dynasty ही था। delhi sultanate में हमने पांच डायनेस्टीज के बारे में बात करी। पहला जो था वो slave dynasty, next Khilji dynasty था, उसके बाद फिर सैयद डायनेस्टी आया, सॉरी तुगलक डायनेस्टी आया, and then Sayyid dynasty, and then Lodi dynasty. तो इन सभी पांचों के बारे में हमने एक बार ब्रीफली थोड़ा देख लिया है, टच कर लिया है सभी पॉइंट्स को, इनके कौन-कौन से इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं, तो उन सभी के बारे में हमने देख लिया। अब एक एक पार्टिकुलर, यानी इस वीडियो में हम slave dynasty को पहले डील करने वाले हैं। slave dynasty के जो भी इंपॉर्टेंट रूलर्स होंगे उनके बारे में हम समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इसे। अब बेसिकली slave dynasty में, यानी slave dynasty या फिर इसे गुलाम वंश भी हिंदी में कहा जाता है। अब इसी slave dynasty को ilbari dynasty भी कहा जाता है एंड mamluk dynasty भी कहा जाता है। तो ये बातें आप ध्यान रखें कि slave dynasty को क्या-क्या कहा जाता है। हिंदी में तो एक गुलाम वंश कहेंगे, इंग्लिश में या फिर इसे mamluk dynasty भी कहा जाता है और ilbari dynasty भी कहा जाता है। तो ilbari dynasty इसलिए कहा जाता है क्योंकि iltutmish, यहाँ पे आपको Shamsuddin Iltutmish दिख, दिख रहे हैं, ये Shamsuddin Iltutmish जो थे वो इल्बरी ट्राइब के थे। इल्बरी ट्राइब के होने के कारण इसे इल, ilbari dynasty भी कहा जाता है। तो इससे आप याद रख सकते हो, याद करने में आपको आसानी होगी। मामलुक इसलिए कहा जाता है क्योंकि मामलुक वर्ड का मीनिंग होता है स्लेव सोल्जर्स। तो बेसिकली ये जो आप रूलर्स देख रहे हो इनके, ये सभी स्लेव थे और स्लेव सोल्जर्स थे, तो इसीलिए इसे mamluk dynasty भी कहा जाता है। तो हो सकता है क्वेश्चन में पूछ दे कुछ इस तरह से, slave dynasty के जगह पे अगर mamluk dynasty आ जाए तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा ध्यान होना चाहिए, पता होना चाहिए।
अब slave dynasty का रूल रहा दिल्ली पे 1206 से लेकर 1290 तक। इसके फाउंडर हुए qutb-ud-din aibak। अब qutb-ud-din aibak के बारे में पिछले वीडियो में हमने बात करी जब मोहम्मद गौरी के बारे में बात कर रहे थे, तो इसके बारे, इनके बारे में हम, हमने थोड़ा बात कर लिया, बट फिर भी अब qutb-ud-din aibak जब यहाँ पे delhi sultanate के रूलर बनते उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे। उसके पहले का सीन तो हम समझ ही चुके हैं कि मतलब जिस तरह से इन्होंने हेल्प करी, बैटल ऑफ तरायन हुआ तो वहाँ पे जो भी इन, इन्होंने हेल्प करी, उसके बाद फिर इन्हें इक्ता ग्रांट किया जाता है, फर्स्ट इक्ता, इक्ता इंडिया में ग्रांट किया जाता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में हमने देख लिया है, मोहम्मद गौरी के द्वारा किया जाता है। अब हम सभी रूलर्स को एक बार देख लेते हैं। तो qutb-ud-din aibak होते हैं फर्स्ट रूलर यहाँ पे, जो कि इंपॉर्टेंट भी है, तो इनके बारे में हम देखेंगे। अब इसके बाद एक आराम शाह नाम के एक रूलर आते हैं जो कि कुछ ही महीनों तक यहाँ पे रूल करते हैं, बट वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, तो इसीलिए मतलब इन, इनके बारे में हम जान, जानना भी मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है। लेकिन उसके बाद जो इंपॉर्टेंट रूलर आते हैं Shamsuddin iltutmish. अब iltutmish जो होते हैं वो 1211 से 1236 तक रूल करते हैं। नेक्स्ट इनके बाद iltutmish के बाद जब iltutmish की मृत्यु हो जाती है उसके बाद रुकनुद्दीन आते हैं। रुकनुद्दीन बेसिकली iltutmish के बेटा होते हैं, यानी सन होते हैं, तो ये आते हैं यहाँ पे। अब इनको रजिया सुल्तान जो कि इनकी बेटी होती है iltutmish की, ये इनको हटाती है गद्दी से, यहाँ से हटाया जाता है इनको, और रजिया सुल्तान खुद बैठ जाती है गद्दी पे। तो यहाँ पे first important, second important Iltutmish हुए एंड थर्ड रजिया सुल्तान हो गई। उसके बाद फिर बहरम शाह वगैरह के द्वारा कुछ कॉन्स्पिरेसी किया जाता है और यहाँ पे रजिया सुल्तान को भी हटा दिया जाता है, इसे रजिया सुल्तान को भी मार दिया जाता है। फिर बहरम शाह आते हैं, फिर बहरम शाह और मसूद शाह, ये दोनों जो होते हैं बिल्कुल ही अयोग्य, यानी ये, अ, एलिजिबल एक तरह से आप कह सकते हो रूलर के लिए होते ही नहीं है, मतलब ये काबिल नहीं होते उतना, तो इसलिए इन दोनों का आप टेन्योर भी देख रहे होगे कम ही है, तो ये दोनों आते हैं और चले जाते हैं। उसके बाद नसीरुद्दीन, नसूरी, नसीरुद्दीन महमूद होते हैं, ये 1246 से 1266 तक इन्होंने रूल किया। अब ये बेसिकली iltutmish के ही, अ, सबसे मतलब iltutmish के ही बेटा होते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा पोलाइट होते हैं, हम्बल होते हैं, मतलब बहुत ही आप संस्कारी आप इन्हें कह सकते हो। तो बेसिकली इन्हें, अ, कोई मतलब ही नहीं था, मतलब इस तरह के थे कि ये अपने धार्मिक कार्यों में लगे होते थे, जो भी हो धार्मिक कार्य धार्मिक कार्य में लगे होते थे। अब इसीलिए ये जो ghiyasuddin balban है ये धीरे-धीरे पिक्चर में आते हैं, धीरे-धीरे इनका जो भी ये फेथ गेन कर रहे होते हैं नसीरुद्दीन महमूद के, और जैसे ही नसीरुद्दीन महमूद की मृत्यु होती है उसके बाद ghiyasuddin balban यहाँ पे पिक्चर में आ जाते हैं, ये रूलर बन जाते हैं slave dynasty के, delhi sultanate के रूलर बन जाते हैं ghiyasuddin balban.
अब इसके बाद ghiyasuddin balban के बाद इनके ही ghiyasuddin balban के ही ग्रैंडसन होते हैं कैकुबाद, ये बैठते हैं गद्दी पे। अब इनको मार के उसके बाद फिर यहाँ पे खिलजी डायनेस्टी स्टार्ट हो जाती है। तो इन सभी के बारे में यानी जो इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं इन्हें, इसे मैंने मार्क किया है। एक तो qutb-ud-din aibak हो गए, नेक्स्ट Shamsuddin Iltutmish हो गए, उसके बाद फिर razia sultana हो गई, एंड then ghiyasuddin balban हो गए। तो इन सभी के बारे में हम एक बार देखेंगे। अब स्टार्ट करते हैं qutb-ud-din aibak से। qutb-ud-din aibak ने 1206 से लेके 1210 तक यहाँ पे slave dynasty में रूल किया। अब एक दो बातें इनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे फर्स्ट बात जो है वो qutb-ud-din aibak जो थे, इन्होंने slave dynasty, slave dynasty यानी गुलाम वंश की स्थापना करी। तो he was the founder of slave dynasty. But अगर आपसे क्वेश्चन पूछे, पिछले वीडियो में, में भी मैंने बताया था आपको कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे who was the first sultan of, of Delhi sultanate, तो इसका क्वेश्चन आपको, चूंकि delhi sultanate तो यहाँ पे आ ही गया, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि who was the first sultan of Delhi Sultanate, तो इसका क्वेश्चन qutb-ud-din aibak नहीं होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि qutb-ud-din aibak ने कभी भी सुल्तान की उपाधि यानी टाइटल धारण करी ही नहीं। ये अपने आप को मलिक या सिपा सालार से ही संतुष्ट रखा इन्होंने अपने आप को। तो he was not the first sultan of Delhi Sultanate. अब फर्स्ट सुल्तान delhi sultanate के जो होते हैं वो होते हैं iltutmish. तो ये चीज आप एक ये पॉइंट ध्यान रखिएगा कि qutb-ud-din aibak ने slave dynasty की स्थापना तो करी, delhi sultanate की स्थापना तो करी, बट फर्स्ट सुल्तान जो delhi sultanate के होते हैं वो iltutmish होते हैं। इन्होंने iltutmish को यहाँ पे सुल्तान की उपाधि दी गई थी बगदाद के खलीफा के द्वारा, बट इन्होंने यानी qutb-ud-din aibak ने अपने आप को कभी सुल्तान माना ही नहीं। दूसरी बात, इनका जो कैपिटल था वो लाहौर में था, यानी इनका कैपिटल भी दिल्ली में नहीं था। तो इसीलिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, जैसे कभी-कभी यहाँ पे ये भी पूछ देता है कि who was the real founder of Delhi Sultanate. तो कुछ हिस्टोरियंस का मानना है कि जो delhi sultanate का रियल फाउंडर है वो iltutmish ही है। ऑल द qutb-ud-din aibak ने slave dynasty यानी फिर या फिर delhi sultanate की स्थापना करी, बट जो रियल फाउंडर है जिसने इसके लिए काम किया वो iltutmish है। तो इस तरह का भी क्वेश्चन में भी आ सकता है, तो आप इस पे ध्यान रखें। बट अभी के लिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछे who was founder of slave dynasty, तो यहाँ पे तो qutb-ud-din aibak ही होगा। And who was the founder of, uh, Delhi Sultanate, तो भी आपको qutb-ud-din aibak ही बताना है। लेकिन who was the first sultan of Delhi Sultanate, तो इसमें आप iltutmish को लगाएंगे अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो। अब स्टार्ट करते इसे देखते हैं। तो जो delhi sultanate होता है वो 1206 से लेकर 1290 तक delhi sultanate का रूल होता है, और इसे slave dynasty के नाम से यानी गुलाम वंश के नाम से जाना जाता है, जिसके फाउंडर qutb-ud-din aibak थे।
अब slave dynasty के फर्स्ट रूलर qutb-ud-din aibak हुए, जिन्होंने 1206 से लेकर 1210 तक रूल किया। ये बेसिकली ऐबक ट्राइब के थे, इसीलिए इनका नाम qutb-ud-din aibak आपको दिख भी रहा है। तो qutb-ud-din aibak जो थे वो ऐबक ट्राइब के थे और ये एक टर्क ट्राइब है, यानी तुर्की ट्राइब है ऐबक ट्राइब, तो ये ऐबक ट्राइब के ही थे। अब इनकी बात करते हैं तो सबसे पहले इनको चाइल्डहुड में यानी बचपन में ही काजी ऑफ निसापुर, निसापुर बेसिकली ईरान में मौजूद है, तो ईरान में एक जगह है निसापुर, यहाँ के जो काजी होते हैं फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कुफी, ये एज ए स्लेव इन्हें खरीद के लाते हैं। बाद में जैसे अभी तो इन्होंने फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कुफी ने इन्हें खरीद के लाया, लेकिन जब इनकी मृत्यु हो जाती है तो ये निसापुर से गजनी इनको भेज दिया जाता है और गजनी में मोहम्मद गौरी इन्हें खरीद लेता है। तो बेसिकली आपने पढ़ा भी होगा कि ये जो qutb-ud-din aibak थे वो मोहम्मद गौरी के स्लेव थे। तो मोहम्मद गौरी के स्लेव बने कैसे? सबसे पहले तो निसापुर के काजी ने इन्हें खरीदा, फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कुफी ने, एंड then इन्हें गजनी भेजा गया निसापुर से और वहां पे गौरी इन्हें खरीद लेता है, मोहम्मद गौरी खरीद लेता है। अब चूंकि ये जो मोहम्मद गौरी के बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेड स्लेव थे, इसीलिए मोहम्मद गौरी ने इन्हें अपने टेरिटरी का इंचार्ज भी बना दिया। तो इन सभी के बारे में हम आगे बात करते हैं, लेकिन पहले एक बार देखते हैं। अब होता क्या है कि ये चाइल्डहुड से यानी बचपन से ही कुरान को बहुत ही ज़्यादा मेलोडियस टोन में गाया करते थे, रिसाइट किया करते थे, इसीलिए इन्हें कुरान ख्वां भी कहा जाता है। qutb-ud-din aibak को कुरान ख्वां भी कहा जाता है। तो एक बात आपको ये ध्यान रखनी है कि इन्हें कुरान ख्वां कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये कुरान को बहुत ही मेलोडियस टोन, टोन में रिसाइट किया करते थे। कुरान ख्वां का मतलब भी वही हुआ, the one who recites Quran, यानी जो कुरान पढ़ता हो उसे कुरान ख्वां कहा जाता है। अब ये जो थे यानी qutb-ud-din aibak थे, इनके टैलेंट, पैशन और ऑनेस्टी के बेसिस पे ये मोहम्मद गौरी का कॉन्फिडेंस यानी विश्वास जीतने में सफल हो जाते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया अभी सेकेंड बैटल ऑफ तरायन होता है 1192 में, जिसमें मतलब ये मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में वॉर होता है, बैटल होता है, और इस बैटल में मोहम्मद गौरी की जीत हो जाती है। तो इसमें qutb-ud-din aibak ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यानी अहम भूमिका निभाई थी। इसीलिए 1192 में जो ये बैटल हुआ, इसके बाद मोहम्मद गौरी qutb-ud-din aibak को अपने इंडियन टेरिटरी का इंचार्ज बना देता है और इसे कुहरम और समाना नाम का जगह है जो कि पंजाब में मौजूद है, तो इसका एडमिनिस्ट्रेटर बना देता है। तो मैंने, अ, बात भी किया कि इन्हें फर्स्ट इक्ता दिया गया था qutb-ud-din aibak को मोहम्मद गौरी के द्वारा। तो एक बात यहाँ पे मैं एक बार फिर से कंफर्म करना चाहता हूँ कि qutb-ud-din aibak को मोहम्मद गौरी के द्वारा पहली बार इक्ता दिया गया था। बट अगर आपसे क्वेश्चन पूछे हु इंट्रोड्यूस्ड इक्ता सिस्टम या फिर इक्तादारी सिस्टम इन इंडिया, तो उसका आंसर होगा iltutmish.
क्यों? क्योंकि iltutmish ने इंडिया में, यानी ये इंडिया पे delhi sultanate पे रूल कर रहा था, दिल्ली इसका कैपिटल था, और इसने इंडिया में अलग-अलग इक्तेदार बिठाए, मतलब अलग-अलग प्रोविंस को यहाँ पे देखा और उसमें इक्तेदार बिठाए, वहाँ के गवर्नर नियुक्त किया। तो इंडिया में इक्तेदारी सिस्टम iltutmish के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। अब ये इक्तेदारी सिस्टम है क्या? तो इक्तेदारी सिस्टम बेसिकली लाइक होता क्या है कि जैसे आप इस प्रोविंस में, मतलब इस जगह पे आप रूल कर रहे हो, तो इसको मैं करूंगा क्या कि अलग-अलग प्रोविंस में डिवाइड कर दूंगा। तो ये अगर प्रोविंस है टोटल, यहाँ पे इतना रीजन पे आप रूल कर रहे हो, तो इसे मान लो कि मैंने दो भाग में यानी दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब इस पार्ट का गवर्नर किसी और को बनाया और सेकंड पार्ट का गवर्नर किसी और को बनाया। अब इन गवर्नर का काम होगा कि यहाँ से जो भी टैक्स वगैरह आए वो कलेक्ट करे, इनका काम होगा। तो ये टैक्स कलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पे जो आर्मी रखी जाएगी उसकी देखभाल करेंगे। सेम ये यहीं पे, मतलब यहाँ पे भी सेम वही चीज होगा। तो इक्तेदारी सिस्टम में बेसिकली इक्ता, इक्तेदार को बिठाया जाता था जो टैक्स कलेक्ट करेगा, रिवेन्यू कलेक्ट, कलेक्ट करेगा। तो इस तरह से इक्तादार, फर्स्ट इक्ता दिया गया था qutb-ud-din aibak को मोहम्मद गौरी के द्वारा इंडिया में। बट इक्तादारी सिस्टम इंट्रोड्यूस किसने किया? तो iltutmish ने किया, ये बात आप ध्यान रखना। अब इनका कोरोनेशन जो होता है, यानी इनको गद्दी पे 1206 एडी में बिठाया जाता है मोहम्मद गौरी के तीन मंथ, मंथ मतलब मोहम्मद गौरी की जब मृत्यु होती है तो उसके तीन महीने बाद इनको 1206 में गद्दी पे बिठाया जाता है, कोरोनेशन इनका किया जाता है। अब 1206 में ही इनको बेसिकली ये स्लेवरी से आज़ाद भी कर दिया गया था मोहम्मद गौरी के द्वारा। बट ये जो ऑफिशियल लेटर आप कह सकते हो कि जो लिबरेशन लेटर यहाँ पे ऑफिशियली आता है मोहम्मद गौरी के सक्सेसर यानी मोहम्मद गौरी के मर जाने के बाद जो गद्दी पे बैठते हैं गियासुद्दीन मोहम्मद, जो कि मोहम्मद गौरी के भतीजा भी होते हैं, तो इनके द्वारा एक लिबरेशन लेटर 1208 में भेजा जाता है ऐबक के पास, जिसके बाद इन ये जो होते हैं वो स्लेवरी से मुक्त हो जाते हैं। तो ऐबक को 1208 में एक लिबरेशन लेटर भेजा गया किसके द्वारा? गियासुद्दीन मोहम्मद के द्वारा, जो कि मोहम्मद गौरी के भतीजा होते हैं या फिर सक्सेसर भी होते हैं, मतलब इसके इनके बाद मोहम्मद गौरी के बाद गियासुद्दीन मोहम्मद ही रूल कर रहे होते हैं वहां पे। तो वो भेजते हैं ऐबक के पास कि अब आप आज़ाद हो गए हो, मुक्त हो गए हो स्लेवरी से। तो ये होता है। अब qutb-ud-din aibak को लाख बख्श भी कहा जाता है। लाख बख्श क्यों कहा जाता है? क्योंकि लाख बख्श का मतलब हुआ लाखों दान करने वाला। तो ये बहुत ही ज़्यादा जेनरस या फिर मतलब काइंडनेस से भरे हुए, अ, व्यक्ति थे qutb-ud-din aibak. तो ये लाखों का दान किया करते थे, मतलब गरीब लोगों को बहुत ज़्यादा दान किया करते थे, इसीलिए इन्हें लाख बख्श भी कहा जाता है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, इन्होंने कभी भी सुल्तान की टाइटल हेल्ड नहीं किया, होल्ड नहीं किया, यानी कभी भी सुल्तान का टाइटल धार-, धारण नहीं किया qutb-ud-din aibak ने। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। तो who was the first sultan of Delhi Sultanate, उसका आंसर हो जाएगा iltutmish.
क्योंकि qutb-ud-din aibak ने तो कभी सुल्तान का टाइटल धारण ही नहीं किया। तो iltutmish ने पहली बार सुल्तान का टाइटल धारण किया जिसने delhi sultanate पे रूल किया, दिल्ली पे रूल किया। इसीलिए iltutmish को फर्स्ट, अ, सुल्तान माना जाता है delhi sultanate का। अब इन्होंने कभी यानी qutb-ud-din aibak ने सुल्तान का टाइटल तो धारण नहीं किया, बट ये मल-, मलिक और सिपा सालार के ही टाइटल से संतुष्ट रह गए। मतलब इन्होंने बस सिर्फ मलिक और सिपा सालार का ही टाइटल धारण किया। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान देना है। तो मैंने अभी आपको क्या क्या बता दिया। qutb-ud-din aibak को सबसे पहले एक तो लाख बख्श कहा जाता है, लाखों दान करने वाला, लाखों देने वाला, लाखों रुपए देने वाला, लाख बख्श कहा जाता है। इन्हें कुरान ख्वां भी कहा गया। क्यों? क्योंकि ये कुरान जो था उसे बहुत ही ज़्यादा मेलोडियस टोन में रिसाइट किया करते थे बचपन में। इन्होंने मलिक और सिपा सालार का टाइटल लिया। तो ये तीन चीज, चार चीज़ें आपको अभी ध्यान रखनी है। अब हम बात करते हैं इन्होंने बनाया क्या क्या। तो सबसे पहले qutb-ud-din aibak ने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद बनाया दिल्ली में। तो यहाँ पे ये कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद है जो कि कुतुब मीनार के पास ही है। तो एक चीज़ आप ये भी ध्यान रखो, कुतुब मीनार के पास आप जाओगे तो एक तो आपको कुतुब मीनार दिख जाएगा, दूसरा कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद दिख जाएगा, एक अलाई दरवाज़ा भी है। तो अलाई दरवाज़ा भी यहीं पे है जो कि अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया था, तो वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो बेसिकली कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद किसके द्वारा बनाया गया? qutb-ud-din aibak के द्वारा बनाया गया, दिल्ली में है। किनकी याद में? तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी नाम के एक सूफी संत हुआ करते थे, तो उन्हीं की याद में यहाँ पे कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद को बनाया गया। दूसरा जो इन्होंने बनाया qutb-ud-din aibak ने, ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में है। तो ये अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा आपको दिख रहा है, तो इसे भी qutb-ud-din aibak ने ही बनवाया। अब कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन इन्होंने स्टार्ट तो करवाया था, qutb-ud-din aibak ने कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कराया, बट इसे कंप्लीट किया गया iltutmish के द्वारा। फिर जो फोर्थ स्टोरी था वो डैमेज हो गया था लाइटनिंग से। बाद में फिरोज शाह तुगलक ने इसमें दो स्टोरी ऐड किया, दो फ्लोर ऐड किया और बेसिकली टोटल फाइव फ्लोर हो जाता है। तो इसको हम एक बार देख लेते हैं कुतुब, कुतुब मीनार के बारे में, क्योंकि इससे भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये कुतुब मीनार आपको first floor, second floor, third floor, fourth floor and fifth floor, पांच फ्लोर का आपको पा-, फाइव स्टोरी बिल्डिंग दिख रहा है, मीनार दिख रहा है यहाँ पे। अब हम इसको थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे बनाते हैं, मतलब कुछ इस तरह का है। यहाँ पे first storey, second storey, third storey and fourth storey. तो अब ये जो बेसमेंट और फर्स्ट स्टोरी है, यानी बेसमेंट एंड फर्स्ट स्टोरी, ये बनवाया qutb-ud-din aibak ने। बाद में second, third and fourth storey, ये जो second, third and fourth storey होता है वो iltutmish के द्वारा बनाया गया। तो फर्स्ट स्टोरी बनाया qutb-ud-din aibak ने, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ बनाया गया iltutmish के द्वारा। बट होता क्या है कि ये जो फोर्थ स्टोरी होता है वो डैमेज हो जाता है लाइटनिंग के कारण। तो फोर्थ स्टोरी के अगर डैमेज हो जाने के बाद फिरोज शाह तुगलक नाम के, यानी तुगलक डायनेस्टी के एक रूलर होते हैं, जिनके बारे में भी बात करेंगे हम।
तो फोर्थ स्टोरी जब डैमेज हो जाता है यहाँ पे, तो फोर्थ स्टोरी तो बनवाया है फिरोज शाह तुगलक ने, साथ ही साथ उन्होंने एक स्टोरी और भी ऐड करवाया। तो फोर्थ और फिफ्थ स्टोरी यहाँ पे फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनाया गया। तो अब यहाँ पे एक बार क्या हुआ, सबसे पहले बेसमेंट और फर्स्ट फ्लोर या फिर फर्स्ट स्टोरी हुआ वो qutb-ud-din aibak के द्वारा बनाया गया, यानी निर्माण कार्य जो था वो qutb-ud-din aibak के द्वारा स्टार्ट किया गया। बाद में कंप्लीट किया गया iltutmish के द्वारा, उन्होंने second third and fourth storey को बनवाया। बट ये जो फोर्थ स्टोरी होता है वो टूट जाता है, उसे बनवाया फोर्थ स्टोरी तो बनवाई, साथ ही साथ फिफ्थ स्टोरी भी इन्होंने ऐड करवाया फिरोज शाह तुगलक ने। तो तीन रूलर्स का इसमें कंट्रीब्यूशन है। तो तीन रूलर्स के बारे में आप ध्यान रखेंगे, qutb-ud-din aibak, iltutmish and Firoz Shah Tughlaq. Next अब आते हैं, तो ये तो हो गया कुतुब, कुतुब मीनार के बारे में हमने बात कर ली। अब इसके बाद जो है qutb-ud-din aibak की मृत्यु कैसे हुई, तो बेसिकली 1210 एडी में ये चौगान नाम का एक गेम होता है जो मॉडर्न पोलो से मैच खाता है, मैच करता है। तो चौगान खेल रहे होते हैं और इसी बीच ये अपने घोड़े से गिर के, यानी fell from a horse while playing the game of Chaugan. तो चौगान जब खेल रहे होते हैं तो अपने घोड़े से गिर के इनकी मौत हो जाती है। तो क्वेश्चन इस तरह का भी आता है कि, अ, चौगान खेलते वक्त कौन से रूलर थे जिनका मौत हुआ, तो यहाँ पे qutb-ud-din aibak इनका आंसर हो जाएगा। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, 1210 में चौगान खेलते वक्त इनकी मृत्यु हो गई, ये घोड़े से गिर जाते हैं। फिर इनको जो होता है दफनाया जाता है लाहौर में, तो ये बात भी आप ध्यान रखें। अब एक बार मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूँ इनके बारे में। सबसे पहले ये delhi sultanate 1206 से 1290 तक रहा। इसे slave dynasty या mamluk dynasty या ilbari dynasty भी कहा जाता है। इसके फाउंडर qutb-ud-din aibak हुए। फर्स्ट रूलर qutb-ud-din aibak हुए 1206 से 1210 तक। ये ऐबक ट्राइब के थे जो कि एक तुर्क ट्राइब थी। फिर इन्हें निशापुर के काजी फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कुफी के द्वारा खरीदा गया। बाद में इन्हें निशापुर से गजनी भेजा गया जहाँ पे मोहम्मद गौरी ने इन्हें खरीद लिया। फिर ये बचपन से ही कुरान को बहुत ही ज़्यादा मेलोडियस टोन में गाया करते थे, इसीलिए इन्हें कुरान ख्वां भी कहा जाता है। इनके टैलेंट, पैशन और ऑनेस्टी के बेसिस पे इन्होंने मतलब ये सफल हो गए मोहम्मद गौरी का कॉन्फिडेंस जीतने में। इन्होंने सेकेंड बैटल ऑफ तराइन जो कि 1192 में हुआ था, इसमें एक बहुत ही अहम भूमिका निभाई, जिसके बाद 1192 में जब मोहम्मद गौरी जीतता है तो qutb-ud-din aibak को अपना इंचार्ज अपॉइंट करता है इंडियन टेरिटरी का। इसे कुहरम और समाना का एडमिनिस्ट्रेट, एडमिनिस्ट्रेटर बनाया जाता है और 1206 में इसकी कोरोनेशन होती है, इन्हें गद्दी पे बिठाया जाता है। बाद में 1208 में एक लिबरेशन लेटर भेजा जाता है गियासुद्दीन मोहम्मद के द्वारा, जो कि गौरी के इनसे मतलब सक्सेसर हुए या फिर भतीजा भी होते हैं। सक्सेसर मतलब जो इनके बाद रूल करने वाला होता है, तो ये भतीजा होते हैं इनके गौरी के। इनके द्वारा एक लिबरेशन लेटर भेजा जाता है, जिसके बाद ऐबक को स्लेवरी से मुक्त कर दिया जाता है। qutb-ud-din aibak को लाख बख्श कहा जाता है क्योंकि ये लाखों का दान करने वाले थे। इन्होंने कभी भी सुल्तान का टाइटल होल्ड नहीं किया, धारण नहीं किया। ये मलिक और सिपा सालार का ही टाइटल धारण किया करते थे, मतलब इन्होंने बस मलिक और सिपा सालार का ही टाइटल धारण किया।
फिर उन्होंने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद बनवाया, किनके याद में? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के याद में। कुतुब मीनार भी इन्हीं के याद में बनवाया गया था, कुतुब कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के याद में बनवाया गया था। दिल्ली में इन्होंने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद बनवाया और ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में बनवाया। फिर हमने बात करी कि कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कराया गया इनके द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, जिसे कंप्लीट किया गया iltutmish के द्वारा। बाद में फोर्थ और फिफ्थ स्टोरी बिल्डिंग, मतलब फोर्थ एंड फिफ्थ स्टोरी बनाया गया फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 में चौगान खेलते वक्त घोड़े से गिर जाते हैं और इनकी मौत हो जाती है। इन्हें लाहौर में दफनाया गया। नेक्स्ट आते हैं, अब इसके बाद जो इंपॉर्टेंट रूलर थे वो Shamsuddin iltutmish हो गए। इन्होंने रूल किया 1211 से लेकर 1236 तक। अब iltutmish को स्लेव ऑफ स्लेव कहा जाता है, यानी गुलामों का गुलाम कहा जाता है। क्यों? क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक खुद तो मोहम्मद गौरी के गुलाम थे ही। अब ये जो Shamsuddin iltutmish थे ये गुलाम थे कुतुबुद्दीन ऐबक के, इसीलिए इन्हें गुलामों का गुलाम कहा जाता है। अब iltutmish इलबरी ट्राइब के होते हैं, इसीलिए इसे ilbari dynasty भी कहा जाता है। मैंने पिछले थोड़ी देर पहले भी आपको बताया। अब ये जो होते हैं वो फर्स्ट सुल्तान ऑफ दिल्ली होते हैं, मतलब iltutmish जो होते हैं वो दिल्ली के पहले सुल्तान होते हैं। क्यों? क्योंकि इसके पहले उन्होंने यानी कुतुबुद्दीन ऐबक ने तो सुल्तान का टाइटल धारण ही नहीं किया। अब बेसिकली iltutmish जो होते हैं वो बगदाद के खलीफा बारह सौ उनतीस में, सॉरी बारह सौ, हाँ, बारह सौ उनतीस में बगदाद के खलीफा के द्वारा एक खिलात सर्टिफिकेट दिया जाता है इनको, जिनके बाद इन्हें लेजिमेट, लेजिटिमेट सुल्तान मान लिया जाता है और delhi sultanate को एक इंडिपेंडेंट स्टेट घोषित कर दिया जाता है। तो बगदाद के खलीफा के द्वारा मतलब इनको सुल्तान आजम की उपाधि भी दी जाती है। यानी जो भी एरियाज इन्होंने जीता है, iltutmish ने जीता है, जो भी एरिया इनके इन्फ्लुएंस में है, उस एरिया को एक इंडिपेंडेंट स्टेट मान लिया जाता है और इन्हें लेजिटिमेट सुल्तान के तौर पे देखा जाता है, रिकॉग्नाइज कर लिया जाता है, मान लिया जाता है कि अब हाँ ये एक इंडिपेंडेंट सुल्तान के तौर पे काम करेंगे और इन्हें सुल्तान की उपाधि दी जाती है बगदाद के खलीफा के द्वारा। इन्हें सुल्तान आजम कहा जाता है, टाइटल दिया जाता है खलीफा के द्वारा। नेक्स्ट, इनका सुल्तान बनने से पहले ये बुडान के गवर्नर थे, तो ये बात आप ध्यान रखिए, ये भी क्वेश्चन में आता है कि ये क्या करते थे, मतलब सुल्तान बनने से पहले ये क्या थे, तो ये ऑप्शन में आपको दे दिए, दे दिया जाएगा गवर्नर ऑफ बुडान, या फिर जो भी कुछ कुछ पॉइंट्स वगैरह ऑप्शंस दिए रहेंगे उसमें आपको बुडान का गवर्नर टिक करना है। फिर अब जैसा कि मैंने आपको बताया 1205 से लेकर 1206 के बीच में खोखर ट्राइब रिबेलियन हुआ। खोखर ट्राइब बेसिकली पंजाब में एक ट्राइब है, पंजाब में जाट ट्राइब है, तो इनके द्वारा यहाँ पे एक विद्रोह होता है जिसमें ऐबक और मोहम्मद गौरी के साथ साथ iltutmish भी इसमें पार्टिसिपेट किए थे, मतलब इनके साथ में थे। इस ये जो रिबेलियन था उसे सप्रेस करने में वो भी आए थे।
अब यहीं पे ऐबक के जो करेज और स्किल होता है, यानी इनका साहस और स्किल होता है, उसे, उससे मोहम्मद गौरी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे। उसके बाद ऐबक को स्लेवरी से फ्री कर दिया गया था, यानी इन्हें स्लेवरी से, गुलामी से मुक्त कर दिया गया था ऐबक को। यहाँ पे मैं ऐबक के बारे में बात कर रहा हूँ, ये बात आप ध्यान रखें। लेकिन यहाँ पे इसलिए दिया गया क्योंकि इसके साथ मतलब ये जो कैंपेन हुआ था यहाँ पे iltutmish भी यहाँ पे इन सभी के साथ में थे, तो इसीलिए यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट, अब एक बात यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि मंगोल इन्वेडर चंगेज खां, चंगेज खां किनके काल में आया था, कुछ इस तरह का आपके क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, और उसमें ऑप्शन होगा iltutmish के टाइम में, ऐबक के टाइम में, मोहम्मद गौरी के टाइम में, एंड जो भी हो तो उन सभी का ऑप्शन दिया रहेगा। आपको मारना है यहाँ पे iltutmish के टाइम में आया था। तो अब मैं इनके बारे में बताता हूँ। अब बेसिकली मंगोल इन्वेडर चंगेज खान जो होता है, इसका रियल नेम तेमुचिन या फिर तेमुजिन भी होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तेमुचिन या तेमुजिन का रियल नेम होता है। तो क्वेश्चन में इस तरह से भी पूछा जाता है कि चंगेज खान का रियल नेम क्या था, तो तेमुचिन या तेमुजिन हो गया। अब ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंट से इंडिया में एंटर करता है, उस टाइम पे रूल किसका होता है, iltutmish का। अब ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंट क्या हुआ, नॉर्थ वेस्ट फ्रंट बेसिकली जैसे ये आपको यहाँ पे कश्मीर का पोर्शन दिख गया, उसके बाद इधर का राजस्थान है, गुजरात है, तो ये वाला जो पोर्शन है पाकिस्तान से लगा हुआ, इसे नॉर्थ वेस्ट फ्रंट कहा जाता है। तो इधर से एंटर करता है। अब ये आता क्यों है, तो बेसिकली ख्वारिज्म के एक रूलर होते हैं, मतलब प्रिंस होते हैं जलालुद्दीन मिंगबर्नी या जलालुद्दीन मंगबर्नी भी कहा जा सकता है। तो ये ख्वारिज्म के प्रिंस होते हैं। अब ये जो था ख्वारिज्म का प्रिंस जलालुद्दीन मंगबर्नी जो था, वो चंगेज खान के भाई की हत्या करके भाग रहा होता है और छिप रहा होता है। तो मैंने मंगोलियंस के बारे में आपको बताया, बहुत ही ज्यादा क्रूर हुआ करते थे। क्रूर यानी मतलब जहां जाते थे लोगों को मारते थे, फसल जला देते थे, ये देखते नहीं थे कौन है, बड़ा है, बच्चा है, बूढ़ा है, कुछ भी कुछ भी नहीं देखा करते थे, बस इन्हें जो मिल गया उन्हें काट देना है। तो ये बहुत ही ज्यादा क्रूर हुआ करते थे। अब मंगोलियन यानी ये जो चंगेज खान था, इनके भाई की हत्या कर दी जलालुद्दीन मंगबर्नी ने और इनसे भागा भागा फिर रहा था। तो ये इंडस रिवर होते हुए यहाँ पे iltutmish के पास आया। iltutmish से इसने शरण मांगी, refugee, he sought refugee to Iltutmish. तो iltutmish से शरण मांगी, बट iltutmish को पता था कि चंगेज खान से पंगा लेना कोई मतलब सही बात है नहीं, ये आएगा अटैक करेगा और मतलब सभी को ले डूबेगा। तो इसीलिए इन्होंने असाइलम यानी शरण देने से मना कर दिया इनको, जलालुद्दीन मंगबर्नी को। और उसके बाद जो मंगोल इन्वेजन ट्रबल था वो भी खत्म हो गया। जब 1224 में प्रिंस मंगबर्नी यहाँ से चले जाते हैं, उसके बाद ये ट्रबल भी खत्म हो जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि चंगेज खां किनके टाइम में आया था। अब एक बात आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये चंगेज खान की बात कर रहा है, ये भी मंगोलियन थे। एक बार आपको तिमूर लंग या फिर तैमूर लंग जो होता है, तैमूर लंग ये भी मंगोलियन ही था, तो ये भी अटैक करता है। तो ये किसके टाइम पे करता है? तो ये बेसिकली उस टाइम पे रूल होता है तगलक, तुगलक डायनेस्टी का। नसरुद्दीन महमूद जो होते हैं वो रूलर होते हैं, तो उनके टाइम पे 1398 में ये अटैक करता है। तो तैमूर लंग के बारे में भी पूछेगा तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तैमूर लंग भी मंगोलियन ही था। तो कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है कि मंगोलियन से आप मतलब कंफ्यूज हो सकते हो। तो इसलिए ये ध्यान देना है कि चंगेज खान आया था यहाँ पे iltutmish के टाइम में, बाकी तैमूर लंग तेरह सौ अंठानवे यानी 1398 में आया था, इसने आक्रमण करी थी और उस टाइम पे शासन था तुगलक डायनेस्टी का, तो ये आपको ध्यान देना है। अब होता क्या है कि जब ये iltutmish गद्दी पे बैठते हैं तो उस टाइम पे जो बंगाल के गवर्नर होते हैं अली मर्दन, ये अपने आप को इंडिपेंडेंट सुल्तान घोषित कर देते हैं कि अब हम पे किसी का भी रूल नहीं होगा। इसके पहले तो अली मर्दन को भेजा गया था, बंगाल के गवर्नर के तौर पे बना के भेजा गया था। बंगाल के मैं, बारे में मैंने बात भी करी, बंगाल को बख्तियार खिलजी ने जीत लिया था, वहाँ के जो रूलर होते हैं लक्ष्मण सेन, तो इनके बारे में मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था। अब बंगाल के गवर्नर के तौर पे अली मर्दन को बनाया जाता है। ये अपने आप को इंडिपेंडेंट सुल्तान घोषित कर देते हैं 1211 में, बट बाद में अली मर्दन को ओवरथ्रो कर दिया जाता है, यहाँ से इनके गद्दी से हटा दिया जाता है हिसामुद्दीन आवाज के द्वारा, या फिर इसे इन्हें हसनुद्दीन इवाज खलजी भी कहा जाता है, मतलब नाम था इनका। तो इनके द्वारा अली मर्दन को हटा के हिसामुद्दीन आवाज बैठ जाते हैं और, और ये सुल्तान गियासुद्दीन का उपाधि धारण करते हैं, टाइटल लेते हैं और इस टाइटल से यहाँ पे राज करना, रूल करना स्टार्ट करते हैं। बट 1225 में iltutmish जो होता है वो इन्हें हरा देता है, हिसामुद्दीन आवाज को हराता है। कहाँ पे? राजमहल में, जो कि तेलियागढ़ी नाम की एक जगह है वहां पे मौजूद है। तो तेलियागढ़ी अभी के झारखंड में है। तो उस टाइम पे तो बिहार, झारखंड और बंगाल तीनों एक ही जगह पे आया करता था, तो इसलिए मतलब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है कि झारखंड में है तो बिहार को कैसे जीत लिया इन्होंने। तो झारखंड पहले बिहार में ही था, तो ये भी आप ध्यान रखना। तो इन्होंने 1225 में iltutmish ने हिसामुद्दीन आवाज को हराया। अब आवाज जो होता है या फिर सुल्तान गियासुद्दीन जो होता है वो इनके अधीन सबॉर्डिनेट स्वीकार कर लेता है iltutmish का, और यहाँ पे बिहार में एक नया सूबेदार नियुक्त किया जाता है मलिक जानी को। तो मलिक जानी iltutmish जो होते हैं वही iltutmish मलिक जानी को अपॉइंट करते हैं यहाँ पे बिहार के नए सूबेदार के तौर पे। तो ये हो गया बेसिकली इनके बारे में देख लिया। अब इनका काम क्या क्या था वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने तुर्कान चहलगानी या फिर दल चलीसा का गठन किया। अब ये तुर्कान चहलगानी था क्या? बेसिकली इसमें तुर्क लोग, टर्किश लोग मौजूद थे और ये मतलब राजा के ट्रस्टेड पर्सन थे। इसमें 40 लोग मौजूद होते थे, मतलब 40 लोगों का एक दल था जो राजा के यानी किंग जो भी होगा, रूलर के ट्रस्टेड पर्सन होंगे, जिन पे ये ट्रस्ट कर सकता है। और यही जो बेसिकली मतलब रूल किया करते थे, मतलब रूल तो राजा कर रहा है लेकिन डिसीजंस वगैरह इनके द्वारा ही, इनके मतलब इनसे सलाह मशवरा लेके ही डिसीजन लिया जाता था। ये बहुत ज़्यादा इंटरफेयर किया करते थे पॉलिटिकल इशू में। तो ये तुर्कान चहलगानी या फिर दल चालीसा जो कि चालीस लोगों का दल था, मतलब टर्क्स का ही दल था, जो कि राजा के मतलब बहुत ही ज़्यादा करीबी मान सकते हो या फिर बहुत ज़्यादा ट्रस्टेड हैं, उनका दल था। ये डिसीजन लिया करते थे, ये सलाह मशवरा दिया करते थे राजा को। इनका पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा था। तो ये इसे iltutmish ने बनाया था, ये आपको ध्यान रखना है। अब आगे हम देखेंगे बलबन के बारे में, तो बलबन बेसिकली इसी दल चालीसा के ही पार्ट थे और बाद में जब बलबन रूलर बनता है तो वो इस दल चालीसा को खत्म भी करता है। तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, आगे हम लोग देखेंगे इसको। नेक्स्ट जो मैंने आपको बताया कि iltutmish जो था उसने इक्तादारी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया इंडिया में। फिर iltutmish जो था वो पहला मतलब रूलर था जिसने प्योर अरेबिक कॉइन्स को यूज किया अपने सल्तनत पीरियड में। तो प्योर अरेबिक, जैसे ये आपको अरेबिक में लिखा दिख रहा है, तो प्योर अरेबिक कॉइन्स को इसने इंट्रोड्यूस किया इंडिया में। फिर इसने दो इंपॉर्टेंट टाइप्स, मतलब दो इंपॉर्टेंट कॉइन्स है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सिल्वर जो कि टंका कहा जाता था एंड कॉपर का कॉइन जिसे जीतल कहा जाता था, इसे भी इन्होंने मिंट कराया, यानी सिल्वर और कॉपर कॉइन चलाया iltutmish ने। सिल्वर वाले कॉइन को टंका कहा जाता था एंड कॉपर वाले कॉइन को जीतल कहा जाता था। सुल्तान सल्तनत पीरियड में ये चला। तो ये आपको सिल्वर कॉइन दिख रहा है, ये टंका हो गया एंड कॉपर कॉइन ये जीतल हो गया। फिर इब्न बतूता के डिस्क्रिप्शन से पता चलता है। अब इब्न बतूता बेसिकली इनके टाइम में नहीं था, ये आपको ध्यान देना है। इब्न बतूता यहाँ पे मुहम्मद बिन तुगलक के टाइम में था, लेकिन उसके डिस्क्रिप्शन से हमें मालूम होता है कि iltutmish जो था उसने अपने दरवाजे पे, उसका जो पैलेस था उसके फ्रंट दरवाजे पे दो स्टैचूज बनवाता है और उस स्टैचूज में दो बेल्स हैंग किए जाते हैं, मतलब दो घंटी लगाए जाते हैं, ताकि अगर कोई भी मतलब जो जस्टिस चाहता हो, जो न्याय चाहता हो, वो जाके बेल को रिंग करे और बात वो सुल्तान से जाके न्याय मांग सकता है। तो ये ऐसा इब्न बतूता ने डिस्क्राइब किया है, ये इब्न बतूता ने लिखा है कि iltutmish के टाइम में ऐसा था कि इसने दो स्टैचूज बनवाया जिसमें दो घंटी लगा होता था और इस घंटी को कोई भी जाके रिंग कर सकता था और उससे सुल्तान से न्याय मांग सकता था। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब बेसिकली हमने इनको भी देख लिया, iltutmish को देख लिया, तो इसके बारे में एक बार रिवीजन कर लेते हैं क्योंकि थोड़ा बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर मतलब गड़बड़ होने लगती है। iltutmish को स्लेव्स ऑफ स्लेव यानी गुलामों का गुलाम कहा जाता है। iltutmish एक टर्क यानी इल्बरी ट्राइब का था, जो कि एक टर्क ट्राइब थी। फिर ये delhi sultanate का फर्स्ट सुल्तान था जिसे बगदाद के खलीफा से एक सर्टिफिकेट मिला या फिर खिलात मिला, मतलब सुल्तान के तौर पे इसे रिकॉग्नाइज किया गया, कुल मिला के कहने का मतलब ये है। फिर delhi sultanate को इंडिपेंडेंट स्टेट माना गया उसके बाद।
फिर सुल्तान बनने से पहले ये बुडान के गवर्नर थे। फिर मोहम्मद गौरी और ऐबक के साथ ये जो खोखर ट्राइब रिवेलियन था उसमें इन्होंने भी साथ दिया, iltutmish ने भी टाइम साथ दिया, 1205 से 1206 में हुआ। जिसके बाद मोहम्मद गौरी जो होता है वो ऐबक के स्किल और करेज से करेज या फिर उसका साहस हो गया, उससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है और ऐबक को यहाँ से स्लेवरी से हटा देता है। बट बेसिकली ऑफिशियली अगर देखें तो लिबरेशन लेटर 1208 में उसे मिला था, लेकिन यहाँ पे स्लेवरी से इसे अभी ही मुक्त कर देता है। फिर मंगोल इन्वेजन हुआ था चंगेज़ खान का iltutmish के टाइम में। ख्वारिज्म के रूलर होते हैं जलालुद्दीन मंगबर्नी। अब ये यहाँ पे आते हैं इंडस रिवर के बैंक से होते हुए और iltutmish से रिफ्यूजी यानी शरण मांगते हैं कि हमें रख लो, हमें बचा लो इससे, चंगेज़ खान हमारी मतलब मुझे ढूंढ रहा है, वो मार देगा। लेकिन iltutmish उसे शरण देने से मना कर देता है और इस तरह से जो भी मंगोल इन्वेजन था उसका जो संकट था वो टल जाता है। प्रिंस मंगबर्नी 1224 में यहाँ से चले जाते हैं और इस तरह से संकट इसका टल जाता है। नेक्स्ट जो जब ये गद्दी पे बैठता है iltutmish तो अली मर्दन होते हैं बंगाल के गवर्नर, वो अपने आप को इंडिपेंडेंट सुल्तान घोषित कर लेते हैं 1211 में। बट हिम, हिस्मुद्दीन आवाज होते हैं, ये अली मर्दन को यहाँ से हटाते हैं और खुद बैठ जाते हैं गद्दी पे। बाद में 1225 में iltutmish ने हिसमुद्दीन आवाज को हराया, कहाँ पे? राजमहल तेलिया गढ़ी नाम की एक जगह है वहाँ पे, ये जो कि अभी झारखंड में है, और इन्होंने बिहार शरीफ और बाढ़ को जीत लिया। फिर आवाज जो होते हैं वो इनका अधीन, अधीनत्व मतलब इनके सबॉर्डिनेट को स्वीकार कर लेते हैं। एंड then iltutmish जो होता है मलिक जानी को बिहार का सूबेदार, नया सूबेदार नियुक्त करता है। बाद में इसने तुर-, तुर्कान चहलगानी या फिर दल चलीसा का भी गठन किया, जिसमें 40, अ, टर्किश लोग थे, ये इसके ट्रस्टेड मतलब स्लेव्स थे। फिर इसने इक्तादारी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया इंडिया में। एंड इसने पहला प्योर अरेबिक कॉइन्स चलाया इंडिया में सल्तनत पीरियड के दौरान। फिर सिल्वर का कॉइन जो कि टंका हुआ एंड जीतल जो कि कॉपर का कॉइन हुआ, इसने चलाया, iltutmish ने चलाया। तो ये भी क्वेश्चन आता है, इसे भी ध्यान रखे। इब्न बतूता के डिस्क्रिप्शन से पता चलता है कि इसने अपने दरबार के, सॉरी, इसने अपने पैलेस के आगे दो स्टैचूज बनवाया जिसमें दो बेल्स हैंग किए गए हैं, मतलब टांगे हुए थे। और इस बेल को बजा के, इस बेल को रिंग करके कोई भी जस्टिस की मांग यानी न्याय की मांग कर सकता था सुल्तान से। तो ये हो गया इनके बारे में। अब नेक्स्ट जो रूलर होते हैं इनका बेटा ही होता है रुकनुद्दीन। तो रुकनुद्दीन जब बैठता है यहाँ पे, लेकिन रुकनुद्दीन ये बेसिकली iltutmish जो थे वो चाहते हैं कि रजिया सुल्तान बने, मतलब रूलर, बट रुकनुद्दीन किसी तरह बैठ जाता है। लेकिन जब रुकनुद्दीन मतलब थोड़ा इधर उधर कहीं कैंपेनिंग पे गया होता है तो रजिया सुल्तान यहाँ से पब्लिक का सपोर्ट ले लेती है और उसे हटा के खुद बैठ जाती है।
तो अब रजिया सुल्तान के बारे में देखते हैं। रजिया सुल्तान ने 1236 से 1240 तक रूल किया। अब iltutmish यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे 1211 से 1236 तक रूल किया। तो कुछ महीने तक रुकनुद्दीन ने रूल किया, बट फिर उन्हें हटा के रजिया सुल्तान गद्दी पे बैठ जाती है। तो Razia Sultan was the first female Muslim ruler and only female Muslim ruler in Delhi Sultanate या फिर medieval history की अगर बात करें तो इंडिया की एकमात्र मुस्लिम रूलर रही है और ये फर्स्ट फीमेल मुस्लिम रूलर भी रही। इन्होंने iltutmish के सन यानी iltutmish के बेटे रुकनुद्दीन को हटाया गद्दी से और पब्लिक के सपोर्ट से, जनता के सपोर्ट से ये खुद बैठ जाती हैं। अब इनका जो ट्रेडिशनल इस्लाम का जो मतलब जो भी ट्रेडिशन था इस्लाम का, इसे ये वायलेट करती हैं। मतलब पहली बार इंडिया में कोई ऐसी स्त्री आती है जो इस्लाम के ट्रेडिशन को वायलेट करती हैं। बेसिकली इस्लाम में होता है क्या, स्त्रियों को उतना ज़्यादा पावर नहीं दिया जाता है। तो जब ये गद्दी पे बैठती हैं तो जो भी चहलगानी या फिर जो चहलगानी या फिर दल चालीसा मैंने आपको बताया, तो ये जो चहलगानी के लोग होते हैं वो नहीं चाहते कि एक औरत हम पे रूल करे, या फिर कोई भी टर्किश जो भी रूलर होता है वो नहीं चाहता है कि ये एक औरत यहाँ पे रूल करे, एक औरत के हाथ में इतना पावर हो। तो ये जो थी वो बहुत ज़्यादा मतलब इस ट्रेडिशन को वायलेट कर रही थी। अभी भी मतलब इस्लाम में अगर आप देखोगे तो औरतों को उतना ज़्यादा पावर नहीं दिया जाता है। अभी तो खैर फिर भी मतलब थोड़ा सही हो गया है, बट पहले तो और भी ज़्यादा था। इन्होंने कूबा और कुला, कूबा मतलब कोट, तो ये कोट पहनती थी, आपको कोट यहाँ पे दिख रहा है, और कुला मतलब कैप, कैप पहन के घुमा करती थी। तो ये इन्होंने किया, जो कि मतलब पहले तो नकाब में ही रहा करती थी औरतें, और वो भी इस्लाम की अगर बात करें तो, तो नकाब में रहा करती थी। अब यहाँ पे एक आता है याकूत नाम का एक व्यक्ति होता है जिसे ये अमीर आखुर नियुक्त करती हैं। अमीर आखुर बेसिकली जो शाही अस्तबल होता है, अस्तबल मतलब जहाँ पे घोड़ा रखा जाता है, तो उसका शाही अस्तबल का गवर्नर नियुक्त किया इन्होंने याकूत को। अब इस याकूत के मदद से ही ये रूल कर रही थी, मतलब याकूत इनको बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा था। तो याकूत के साथ इनकी नज़दीकियाँ भी बढ़ रही थी धीरे धीरे करके। तो आप यहाँ पे आपको एक लव ट्रायंगल भी देखने को मिलेगा, जिसके बारे में मैं थोड़ी देर में अभी जिक्र करूंगा। अभी याकूत के बारे में आपने आपने देख लिया, याकूत को इन्होंने अमीर आखुर नियुक्त किया जब ये गद्दी पे बैठती हैं तो। अब इनको रजिया सुल्तान बेगम जो होती हैं इनको 1240 में गद्दी से हटा दिया जाता है, ओवरथ्रो कर दिया जाता है। और टर्किश लोग यानी तुर्क्स जो होते हैं, चहलगानी जो होती है, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इनको हटाने में गद्दी से। तो अब हम समझते हैं बेसिकली होता क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, याकूत को इन्होंने अमीर आखुर नियुक्त किया। अब याकूत के साथ इनकी नज़दीकियां बढ़ रही होती है, बट मलिक अल्तुनिया नाम का एक गवर्नर होता है भटिंडा का। तो ऐसा माना जाता है कि ये बचपन से ही मतलब ये मतलब मलिक अल्तुनिया की वो चाइल्डहुड क्रश थी, यानी ये जो रजिया सुल्तान थी वो मलिक अल्तुनिया की चाइल्डहुड क्रश थी।
अब होता क्या है कि जब ये याकूत के साथ नज़दीकियाँ बढ़ रही होती हैं तो ये क्या करते हैं कि लोग जो भी टर्किश लोग होते हैं, जो चहलगानी के लोग होते हैं, वो मलिक अल्तुनिया को बोलते हैं कि आप रजिया के खिलाफ मतलब षड्यंत्र षड्यंत्र नहीं मतलब रजिया के खिलाफ अब आप लोग विद्रोह करो, क्योंकि ये एक मतलब लेडीज रूलर है, ये कैसे बन सकती है। अब मलिक अल्तुनिया तो पहले ही मतलब इनसे नाराज था, गुस्से में था, क्योंकि याकूत के साथ इनकी मतलब नज़दीकियां बढ़ रही थी, तो इसने अटैक कर दिया। यानी भटिंडा का गवर्नर मलिक अल्तुनिया होता है, वो अटैक कर देता है और इन्हें गद्दी से हटा दिया जाता है। बाद में मलिक अल्तुनिया इनको अपने पास ले जाता है और कहता है कि अब आपके पास दो ऑप्शन है, एक या तो मुझसे शादी कर लो या दूसरा आप जीवन भर जेल में सड़ो बैठ के। तो इनको यानी रजिया सुल्तान को एक अच्छा मौका दिखता है कि मलिक अल्तुनिया को साथ में ले लिया जाए और बाद में फिर से किसी तरह करके गद्दी पे कंट्रोल कर लिया जाएगा। तो ये मलिक अल्तुनिया से शादी कर लेती हैं। लेकिन होता क्या है कि 1240 में जब ये और मलिक अल्तुनिया दोनों लौट रहे होते हैं तो इन दोनों को कैथल में एक जगह, कैथल नाम का एक जगह है हरियाणा में, वहां पे इन दोनों को बंदी, सॉरी, इन दोनों को घेर लिया जाता है और इन पे अटैक करके इन दोनों को मार दिया जाता है। तो मलिक अल्तुनिया और यहाँ पे रजिया रजिया बेगम, इन दोनों की हत्या कर दी जाती है, एसासिनेट कर दिया जाता है इन दोनों को। तो ये स्टोरी था, 1240 में इनको इनकी हत्या कर दी गई। और इनके हत्या के बाद यहाँ पे फिर बैठता है बहरम शाह नाम का एक रूलर होता है, तो बहरम शाह यहाँ पे बैठता है, जो कि इसे भी हटा दिया जाता है, न मसूद शाह होते हैं। तो ये दोनों उतना इंपॉर्टेंट नहीं थे। अब इसके बाद नसीरुद्दीन महमूद होते हैं, ये बेसिकली iltutmish के सबसे छोटे बेटे होते हैं, तो इनको बिठाया जाता है गद्दी पे। अब नसीरुद्दीन महमूद के बारे में मैंने आपको बताया, ये बहुत ही ज़्यादा पोलाइट थे, हम्बल थे, साथ ही साथ धार्मिक कार्यों में लगे होते थे। तो इनको मतलब नसरुद्दीन महमूद रूलर तो थे, बट बेसिकली सब कुछ देखभाल कर रहे थे ghiyasuddin balban ही। तो अब हम ghiyasuddin balban के बारे में पढ़ेंगे। नसरुद्दीन महमूद उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, इनकी मतलब मृत्यु के बाद ghiyasuddin balban बन जाता है, तो इनके बारे में भी थोड़ा देखेंगे, बट ghiyasuddin balban को स्टार्ट करते हैं। और ये फाइनल यानी लास्ट रूलर होंगे हमारे इंपॉर्टेंट रूलर्स। तो ghiyasuddin balban ने बेसिकली 1266 से 1287 तक रूल किया, या फिर 1286 भी कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे इतने टाइम तक इन्होंने रूल किया। अब इन्हें उलुग खान के नाम से भी जाना जाता था। उलुग खान क्यों, वो हम आगे देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा उलुग खान का टाइटल किसने दिया इनको, थोड़ी देर में देखने वाले हैं। फिर ये भी इल्बरी टर्क ही थे, यानी iltutmish भी इल्बरी टर्क था, ये भी इल्बरी टर्क थे। ये भी चहलगान से यानी जो दल चलीसा था उससे रिलेटेड थे। तो मैंने आपको बताया था iltutmish ने एक दल चलीसा का गठन किया था। अब ये जो दल चलीसा थी, यहाँ पे समझना ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो दल चलीसा थी वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रही थी कि रूलर कौन होगा, क्योंकि रजिया सुल्तान को यहाँ से हटा दिया गया, उसके पहले रुकनुद्दीन को बनाया गया, रजिया सुल्तान को हटाया गया, then बहरम शाह हो गए, फिर नसीरुद्दीन शाह हो गए। तो इन सभी को मतलब ये यही दल चलीसा ही डिसाइड कर रही थी कि कौन रूलर बनेगा। ये बहुत ही ज़्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इनका था।
तो अब अगर आप देख रहे हो कि ये दल चालीसा का सब किया धरा है सब कुछ, और ये यानी ghiyasuddin balban दल चालीसा का ही पार्ट है, तो इनको डर तो होगा ही कि अब अगर मैं बैठा हूँ यहाँ पे तो हो सकता है कोई मेरे जैसा दूसरा यहाँ पे दल चालीसा में व्यक्ति हो जो मुझे हटा के मुझे मार के बैठ जाए, क्योंकि किसी तरह मैं तो यहाँ पहुंच ही गया। तो इसीलिए सबसे पहले ghiyasuddin balban ने जब ये रूलर बनते हैं तो सबसे पहले इन्होंने दल चालीसा को खत्म किया। दल चालीसा में जो भी लोग बच रहे थे उनको मरवा दिया गया कि अब कोई भी नहीं होगा, दल चालीसा का ख-, दल चालीसा को खत्म करो, या फिर जो तुर्कान चहलगानी था इसे खत्म करो। तो तुर्कान चहलगानी स्टार्ट किया गया iltutmish के द्वारा, खत्म की, किसके द्वारा किया गया? ghiyasuddin balban के द्वारा खत्म किया गया। तो ये हो गया इनके बारे में। अब बलबन आए कैसे? बलबन बेसिकली मंगोल्स के द्वारा सबसे पहले ये पकड़े गए और उन्हें बेचा गया गजनी में, किनके पास? ख्वाजा जमालुद्दीन के पास। बाद में इन्हें दिल्ली लाया गया 1232 में और इन्हें iltutmish 1233 में खरीद लेता है ग्वालियर विक्ट्री के बाद। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी विक्ट्री के बाद बलबन को खरीदा गया? तो ग्वालियर विक्ट्री के बाद 1233 में iltutmish इन्हें खरीदता है, जब इन्हें दिल्ली लाया गया था 1232 एडी में, तो 1233 में यहाँ पे iltutmish खरीद लेता है इन्हें। अब इनके एबिलिटीज से बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस होके iltutmish ने इनको खासदार का टाइटल दिया। तो सबसे पहला बात तो ये हो गया। नेक्स्ट, अब ये जो रजिया सुल्तान थी उसके टाइम में इनको हटाने में, मतलब सबसे पहले तो ये देखते हैं कि रजिया सुल्तान के टाइम में इन्हें अमीर शिकार की पद दी गई, मतलब रैंक दिया गया। अमीर शिकार जैसा कि नाम से दिख रहा है, शिकार का मतलब होता है हंटिंग। तो जो रॉयल हंटिंग होता था उसका इन्हें जनरल बनाया गया, मतलब ग-, अधिकारी नियुक्त किया गया। फिर रजिया सुल्तान को हटाने में जो कॉन्स्पिरेसी रचा गया था, षड्यंत्र रचा गया था चहलगानी के द्वारा, इसमें ये भी शामिल थे। तो टर्किश वारलॉर्ड्स जो भी थे, मतलब जो जिन्होंने षड्यंत्र रचा था, उसमें ये भी शामिल थे। तो जब बहरम शाह रूलर बनता है तो बलबन को अमीर आखुर का रैंक दे दिया जाता है। अमीर आखुर मैंने बताया आपको अस्तबल का, जो शाही अस्तबल होता है उसका प्रधान होता है, तो अमीर आखुर का पद इन्हें दे दिया जाता है। कब? जब बहरम शाह रूलर बनता है। बाद में बहरम शाह को हटा के महमूद शाह को बनाया जाता है। तो जब महमूद शाह रूलर बनता है तो इसमें भी इनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था महमूद शाह को रूलर बनाने में। तो कॉन्सिक्वेंटली इन्हें फिर सूबेदारी दे दी जाती है हंसी नाम की जगह की। तो हंसी नाम का मतलब जगह होता है, प्रोविंस होता है, तो इसकी सूबेदारी दे दी गई। तो सबसे पहले बहरम शाह जब आए तो उस टाइम तो इन्हें अमीर आखुर बनाया गया। उसके पहले रजिया सुल्तान के टाइम में ये अमीर शिकार थे। और जब यहाँ पे महमूद शाह आते हैं उसके बाद इन्हें सूबेदारी दे दी जाती है हंसी की। अब ये करते क्या है बेसिकली, इनकी जो डाउटर होती है, इनकी जो बेटी होती है बलबन की, ये शादी करा देते हैं इनकी सुल्तान नसीरुद्दीन से। नसीरुद्दीन मैंने आपको बताया यहाँ पे, इनके पहले जो रूलर थे वो नसरुद्दीन ही थे, नसरुद्दीन महमूद। तो इनसे अपनी बेटी की शादी करा देते हैं। और ऐसा हिस्टोरियंस के द्वारा माना जाता है कि नसरुद्दीन महमूद और ghiyasuddin balban में इन दोनों में बहुत अच्छा रिलेशन था, मतलब ये दोनों एक दूसरे की रेस्पेक्ट किया करते थे। अब इसलिए भी रेस्पेक्ट किया करते थे क्योंकि इनकी बेटी जो थी वो इनसे मतलब ब्याह कर दी गई थी, और जो नसरुद्दीन थे ये इनके एक तरह से मतलब, अ, यहाँ पे एक तरह से इनके मतलब बलबन के बलबन के सुल्तान नसरुद्दीन दामाद हुए। तो इन दोनों में एक थोड़ा अच्छा रिलेशन था। बट बट कुछ इतिहासकारों का ये भी मानना है कि बलबन ने मतलब धीरे धीरे करके स्लो पॉइजन दे के सुल्तान नसरुद्दीन को मार दिया, मतलब धीरे धीरे करके वो थोड़ा थोड़ा पॉइजन दिया करते थे ताकि ये धीरे धीरे करके मर जाएं। बट पता नहीं क्या सच है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे इतिहासकारों का ये मानना है कि इन दोनों में अच्छा रिलेशन था। तो बारह सौ उनचास में यहाँ पे इन्होंने अपनी डॉटर से शादी कर दी इसकी, मतलब नसरुद्दीन की शादी करा दी। अब इस ओकेजन के बाद सुल्तान नसरुद्दीन इन्हें उलुग खान की उपाधि देता है। तो उलुग खां का टाइटल यहाँ से इन्हें ऐसे मिला। और इन्हें नायाब ममालिकात नाम का एक पोस्ट होता है, जो कि मतलब एक हायर रैंक का पोस्ट होता है, तो ये दे दिया जाता है। अब बेसिकली ये हायर रैंक का पोस्ट है, तो ये ही यही अब मतलब सब कुछ देख रहे हैं। तो बेसिकली नसरुद्दीन जो होते हैं वो नाम के सुल्तान रह जाते हैं, सब कुछ यही देख रहे होते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा पोलाइट थे, मतलब बहुत ज़्यादा जेनरस पर्सन थे, तो इसलिए सब कुछ ये देख रहे थे, बलबन ही देख रहे थे यहाँ पे। फिर बलबन बारह सौ छियासठ में गद्दी पे बैठ जाते हैं यहाँ पे, जब इनकी मृत्यु हो जाती है सुल्तान नसरुद्दीन की। अब आगे बढ़ते हैं। अब जब बलबन गद्दी पे बैठते हैं तो सबसे पहले इनके पास दो तीन चैलेंजेस थी। पहला चैलेंजेस तो ये था, पहला चैलेंज की बात करें तो यहाँ पे ये था कि ये जो सुल्तान मतलब नसरुद्दीन थे ये बहुत ही ज़्यादा पोलाइट थे, तो मतलब इनकी इज्जत बहुत कम लोग किया करते थे, क्योंकि अगर आप एक रूलर हो तो आपको थोड़ा कड़ा सख्त रुख मतलब अपनाना होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पोलाइट थे। तो सबसे पहला तो ये था कि इनकी कोई रिस्पेक्ट नहीं कर रहा था, तो इन्हें किसी तरह से रिस्पेक्ट करवाना होगा। फिर दूसरा, इनको अपना एम्पायर भी एक्सपेंड करना है, क्योंकि इन्होंने कुछ किया तो नहीं। सुल्तान नसरुद्दीन जो थे ये बहुत ही ज़्यादा पोलाइट थे, मतलब एक तरह से आप अहिंसावादी भी कह सकते हो, मतलब समझने के लिए कह सकते हो ऐसा, धार्मिक थे। तो इन्होंने कुछ वैसा एम्पायर एक्सपेंशन के लिए कुछ किया नहीं। तो दूसरा था कि एम्पायर एक्सपेंशन किसी तरह किया जाए, कंसोलिडेट किया जाए पावर्स को। तो अब जब बलबन यहाँ पे गद्दी पे बैठता है तो वो ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी को अपनाता है। अब ब्लड एंड आयरन पॉलिसी होता क्या है कि मतलब जहां भी हो वॉर वगैरह करो और वॉर करो, फिर जो भी मतलब बड़े लोग हैं उन्हें बड़े लोगों को मार दो और जो औरत और बच्चे हैं उनको स्लेव बना लो, उनको गुलाम बना के रख लो। तो इस तरह का ये ब्लड एंड आयरन का पॉलिसी था, मतलब कहीं झुकना नहीं है, मतलब हमें जाना है और सीधे अटैक करना है और उसे जीत के आना है, चाहे कुछ भी हो। वहाँ के लोगों का कत्ल करना है, फिर जो वहाँ के बच्चे और औरतें होंगी उन्हें स्लेव बना लेना है।
फिर इन्होंने अपने एम्पायर को एक्सपेंड करने के लिए तो ये ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी अपनाई है। अब इन्होंने दो मेन कैरेक्टर इन कैरेक्टरिस्टिक इनके टाइम का था, इनके रूल का था, वो क्या था? पहला कि जो सुल्तान का पोजीशन है वो गॉड के द्वारा दिया जाता है ताकि लोग डरे, इनकी इज्जत करें, क्योंकि मैंने आपको बताया कि लोग इज्जत नहीं कर रहे थे। तो सबसे पहला इन्होंने बताया कि ये जो सुल्तान का पोजीशन है वो गॉड यानी भगवान के द्वारा दिया जाता है। दूसरा, सुल्तान जो होगा वो उसे ऑटोक्रेटिक होना चाहिए। ऑटोक्रेटिक मतलब खुद अपना डिसीजन लेना चाहिए। तो इन्हें मतलब हिस्ट्री में डिस्पोटिक भी कहा जाता है, मतलब बलबन को डिस्पोटिक भी कहा जाता है। डिस्पोटिक मतलब हो गया निरंकुश, जिस पे किसी का भी अंकुश ना हो, मतलब वो अपने से डिसीजन लेने में सक्षम हो। तो इन्होंने दो चीज यहाँ पे बताई। अब किंग को यहाँ पे इन्होंने मतलब ऐसा बताया कि किंग को गॉड्स का रिप्रेजेंटेटिव माना जाता है, यानी ऊपर भगवान है और नीचे उनका रिप्रेजेंटेटिव राजा है। नियामत खुदाई का इन्होंने ये दिया कि नियामत खुदाई मतलब ऊपर भगवान हो गए और नीचे भगवान के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे राजा हो गए। जिल्ले इलाही कहा खुद को, जिल्ले इलाही का मतलब होता है रिफ्लेक्शन ऑफ गॉड, यानी भगवान की परछाई। तो अपने आप को भगवान की परछाई बोला ताकि लोग इनकी रिस्पेक्ट करें। फिर इन्होंने अपने एम्पायर में, मतलब अपने एम्पायर काल में पर्सियन कल्चर भी इंट्रोड्यूस किया। पर्सियन कल्चर लाइक सिजदा एंड पबोस हो गया। सिजदा का मतलब होता है दंडवत प्रणाम करना, मतलब जो भी अगर कहीं रूलर आ रहा है तो आपको झुक के प्रणाम करना है उसको। और पाबोस का मतलब होता है उसके चरण को चूमना, मतलब उसके पैरों को चूमना। तो सिजदा और पाबोस भी इसने स्टार्ट करी। फिर अब ये था, इसने नौरोज नाम का एक फेस्ट-, फेस्टिवल था, मतलब एक त्योहार था, उसे भी इंट्रोड्यूस किया इंडिया में, जो कि एक पर्सियन फेस्टिवल था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि नौरोज नाम का जो त्योहार था उसे किसने इंट्रोड्यूस किया, तो वो बलबन ही था। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब एक बात और, ये बलबन जो था उसने दीवान अर्ज नाम की एक मिलिट्री डिपार्टमेंट को मतलब गठन किया। गठन क्या मतलब ये पहले से ही था बट पुनर्गठन किया, मतलब पुनर्गठित किया यहाँ पे, ताकि ये मंगोल से लड़ा जा सके। अब पहले होता क्या था कि जब कहीं बैटल वगैरह होता था तो उसमें सभी लोग जाके लड़ते थे, चाहे बूढ़े हो गए या फिर जवान हो गए। लेकिन इसने किया क्या कि अपने, अ, मिलिट्री को ऑर्गेनाइज करने के लिए, मिलिट्री को थोड़ा सा सख्त बनाने के लिए इसने क्या किया कि जो भी मतलब एक पार्टिकुलर एज से जो मतलब थोड़ा बूढ़ा अगर हो गए हैं तो उनको यहाँ से निकाल दिया गया, उनको पेंशन पे रखा गया, कि उनको यहाँ से मतलब आर्मी से निकाल दिया गया, ताकि जैसे अब अगर बूढ़े लोग लड़ रहे हैं तो उसमें तो ज़्यादा चांसेस है, प्रोबेबिलिटी है कि वो तो मरे मारे ही जाएंगे, तो इसलिए उनको निकाल दिया गया और नए लोगों की भर्ती करी गई जो जवान हो, जिनका खून थोड़ा गर्म हो। तो दीवाने अर्ज नाम का एक डिपार्टमेंट स्टार्ट किया गया, ये मिलिट्री डिपार्टमेंट था। तो इस पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि दीवाने अर्ज क्या था, तो दीवाने अर्ज एक मिलिट्री डिपार्टमेंट था। अब इसने बलबन ने इमाद उल मिल्क को मिलिट्री मिनिस्टर बनाया, यानी दीवाने अर्ज बनाया।
तो इमादुल मिल्क जो कि मतलब इनके बहुत ज़्यादा ट्रस्टेड पर्सन भी थे, तो इमादुल मिल्क को इन्होंने मिलिट्री मिनिस्टर बनाया। फिर इनका जो बेटा होता है बेसिकली मोहम्मद नाम का इनका एक बेटा होता है, वो मंगोलियन से लड़ते वक्त मारा जाता है। तो ये भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि मोहम्मद किनका बेटा था जो मंगोलियन से लड़ते वक्त मारा जाता है, तो ये बलबन का ही बेटा था। और ये मोहम्मद को ये बहुत ज़्यादा मतलब प्यार करते थे, मतलब बहुत इनका लगाव था मोहम्मद से। तो जब ये मारा जाता है उसके बाद धीरे धीरे करके इनकी भी मृत्यु हो जाती है, मतलब ये दुख वगैरह में रहने लगते हैं, शोक में रहने लगते हैं। बट जब ये मरने वाले होते हैं, मरने से पहले इनका एक और बेटा था बुगरा खान, जो कि जिसे बंगाल भेजा गया था, मतलब बंगाल पे रूल कर रहा था। तो इसे कहा जाता है कि अब तुम आ जाओ यहाँ पे, दिल्ली पे रूल करो। लेकिन ये बंगाल पे ही मतलब अपने आप को बोलता है कि नहीं, मैं बंगाल को इंडिपेंडेंट मान के यहीं पे हम रूल करेंगे, तो ये आता नहीं। इसीलिए बाद में जब इनकी मृत्यु होती है तो इनका ग्रैंडसन होता है कैकुबाद, ग्रैंडसन कैकुबाद को यहाँ पे बिठाया जाता है गद्दी पे बारह सौ सत्तासी में। बट इनकी मृत्यु मतलब इनकी हत्या कर दी जाती है खिलजी फैमिली के किसी नोबेल के द्वारा, और इस तरह से slave dynasty यहाँ पे खत्म होता है और खिलजी डायनेस्टी स्टार्ट हो जाता है। तो हमने देख लिया इन सभी को। अब एक बार थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं इसको अच्छे से, एक बार पॉइंट वाइज देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट रूलर कौन कौन से थे? qutbut-DIN aibak हो गए, Shamsuddin Iltutmish हो गए, रजिया सुल्तान एंड ghiyasuddin balban हो गए हो गए। qutbut-DIN aibak इसने मतलब 1206 से 1210 तक रूल किया। फिर ये तुर्क ट्राइब ऐबक ट्राइब का था, इसे निशापुर से गजनी लाया गया, गजनी में मोहम्मद गौरी ने इन्हें खरीद लिया। फिर इन्हें ये कुरान को बहुत ही मेलोडियस टोन में गाया करते थे, इसलिए इन्हें कुरान ख्वा भी कहा जाता है। सेकंड बैटल ऑफ तरायन में मोहम्मद गौरी की हेल्प करी, इसलिए मोहम्मद गौरी ने qutbut-DIN aibak को इंचार्ज बना दिया इंडियन टेरिटरी का। कुहरम एंड समाना नाम का पंजाब में जगह है, वो दिया गया। 1206 में मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद ये गद्दी पे बैठते हैं। फिर qutbut-DIN aibak को लाख बख्श भी कहा जाता है। इन्होंने सुल्तान की उपाधि कभी भी धारण नहीं करी, मलिक और सिपा सलार का ही उपाधि लिया इन्होंने। 1208 में लिबरेशन लेटर मिलता है गियासुद्दीन मोहम्मद के द्वारा, इसके बाद ये स्लेवरी से मुक्त हो जाते हैं। फिर कुव्वतुल इस्लाम और ढाई दिन का झोपड़ा इन्होंने बनाया। कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कराया, बट कंप्लीट iltutmish ने कराया। बाद में fourth and fifth storey Firoz Shah Tughlaq ने बनवाया। qutbut-DIN aibak की मौत हो जाती है 1210 में। ये चौगान खेल रहे होते हैं और इस तरह से चौगान खेलते वक्त घोड़े से गिर जाते हैं। इनका जो इनको दफनाया जाता है लाहौर में। फिर उसके बाद Shamsuddin Iltutmish हो गए, इन्हें स्लेव ऑफ स्लेव यानी गुलामों का गुलाम कहा जाता है। ये इल्बरी ट्राइब के थे। ये बेसिकली फर्स्ट सुल्तान सुल्तान थे delhi sultanate के, जिन्हें खली, खलीफा से रिकॉग्नाइजेशन प्राप्त था। फिर ये बुडौन के गवर्नर थे सुल्तान बनने से पहले। फिर मंगोल इन्वेडर चंगेज खान था, वो iltutmish के टाइम में ही आया था। जलालुद्दीन मंगबर्नी जो था वो इनसे रिफ्यूजी मांग रहा था iltutmish से, बट ये देने से इनकार कर देते हैं और इस तरह से 1224 में ये खतरा टल जाता है प्रिंस मंगबर्नी के चले जाने के बाद। फिर अली मर्दन के बारे में हमने बात करी, इसे हटा के हिसामुद्दीन आवाज बैठते हैं गद्दी पे, बट इन्हें भी हिसामुद्दीन आवाज को 1225 में हरा देते हैं और इस तरह से हिसामुद्दीन इनके अधीनता को स्वीकार कर लेता है। मलिक जानी को ये बिहार के सूबेदार के तौर पे अपॉइंट करते हैं। नेक्स्ट इन्होंने दल चालीसा का गठन किया जिसमें 40 लोग थे। फिर इक्तादारी सिस्टम को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया। प्योर अरेबिक कॉइन पहली बार सल्तनत पीरियड में इंट्रोड्यूस किसने किया? iltutmish ने। फिर सिल्वर का टंका और कॉपर का जीतल इन्होंने इंट्रोड्यूस किया। इब्न बतूता के डिस्क्रिप्शन से हमें ये पता चलता है कि इन्होंने अपने पैलेस के आगे दो स्टैचू बनाया था जिसमें दो घंटी टांगे हुए थे और उस घंटी को बजा के कोई भी सुल्तान से जाके न्याय मांग सकता है। उसके बाद रजिया सुल्तान आई। रजिया सुल्तान से पहले रुकनुद्दीन आए, बट उनको हटा के रजिया सुल्तान बैठी। रजिया सुल्तान पहली फीमेल मुस्लिम रूलर थी इंडिया की और <clears throat> इन्होंने रुकनुद्दीन को हटाया, बैठ गई। फिर कूबा और कोट, यानी कूबा यानी कोट पहनती थी और कुला यानी कैप पहना करती थी ये। अब याकूत जिन्हें अमीर याकुर के पद पे इन्होंने ये किया, बिठाया। फिर रजिया सुल्तान को ओवरथ्रो कर दिया गया। उसके बाद ये मलिक अल्तुनिया से शादी करती हैं, बट मलिक अल्तुनिया और इन दोनों को कैथल नाम की एक जगह में कॉन्स्पिरेसी के तहत इन दोनों को मार दिया जाता है 1240 में। ghiyasuddin balban आए। ghiyasuddin balban को उलुग खां भी कहा जाता है। ये इल्बरी ट्राइब के थे। चहलगानी जो था इससे रिलेटेड थे, बट जब ये आए तो चहलगानी यानी तुर्के, तुर्के चहलगान जो था इसको ये ख़त्म कर देते हैं। फिर आ, हमने देखा, आगे देख लेते हैं इसको एक बार। रजिया मतलब रजिया सुल्तान के टाइम में ये अमीर शिकार थे। फिर जो रजिया सुल्तान के अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी हुआ था उसके साथ भी ये थे, मतलब कॉन्स्पिरेसी में ये शामिल थे। बहरम शाह को रूलर बनाया गया और बलबन जो थे वो अमीर आखुर का पोस्ट इन्हें दिया गया। महमूद शाह सुल्तान बनते हैं, उसके बाद इन्हें सूबेदारी हंसी की दे दी जाती है। फिर बलबन जो होता है वो अपनी बेटी की शादी सुल्तान नसीरुद्दीन से करता है बारह सौ उनचास में, जिसके बाद सुल्तान नसीरुद्दीन इन्हें उलग उलुग खान का टाइटल देता है और इन्हें नायाब मामलिकात पोस्ट दे दिया जाता है। बलबन बारह सौ छियासठ में बैठता है गद्दी पे। इसने ब्लड और आयरन की पॉलिसी को फॉलो किया, एडॉप्ट किया। इसके दो मेन कैरेक्टरिस्टिक किसी भी रूलर के इसके तहत, मतलब इसका मानना था कि किसी भी रूलर का मतलब दो मेन कैरेक्टरिस्टिक होता है। एक पहला कि वो जो सुल्तान होता है वो गॉड के द्वारा भेजा गया है, मतलब सुल्तान का पोजीशन गॉड के द्वारा बनाया गया है, गॉड के द्वारा दिया गया है, ताकि लोग इसकी रिस्पेक्ट करें। दूसरा था सुल्तान मस्ट बी ऑटोक्रेटिक, यानी अपने डिसीजन को लेने में सक्षम होना चाहिए, ऑटोक्रेटिक होना चाहिए।
ये जो भी मतलब डिसीजन ले वो सही होना चाहिए, मतलब सही नहीं होना चाहिए, बट ये इस पे किसी का दबाव नहीं होना चाहिए। कुल कहने का मतलब ये हुआ। लाइक इसके पहले दबाव था कि इनका टुर्क्स लोगों का दबाव था, तुर्क लोग मतलब इस पे दबाव डाला करते थे, उनका इंटरफेरेंस हो रहा था, लेकिन ये बोला कि सुल्तान को ऑटोक्रेटिक होना चाहिए, वो खुद डिसीजन लेने में सक्षम होना चाहिए। किंग को God representative on earth consider किया गया, यानी निया, नियामत एक खुदाई हो गए। फिर जिल्ले उलाई जिल्ले इलाही हो गए, इसका मतलब होता है रिफ्लेक्शन ऑफ गॉड, यानी खुदा की परछाई के तौर पर रूलर को देखा जाएगा। बलबन ने पर्शियन कल्चर लाइक सिजदा एंड पबोस को इंट्रोड्यूस किया। सिजदा का मतलब हुआ सर झुका के प्रणाम करना या फिर दंडवत प्रणाम करना, वहीं पबोस का मतलब हुआ पैरों को चूमना। फिर इसने पर्शियन फेस्टिवल नौरोज को भी इंडिया में इंट्रोड्यूस किया, तो ये क्वेश्चन भी आता है। दीवाने अर्ज नामक मिलिट्री डिपार्टमेंट की स्टेब्लिशमेंट करी गई इसके टाइम में ताकि ये मंगोल से लड़ा जा सके। इमादुल मुल्क का इमादुल मुल्क को मिलिट्री मिनिस्टर बनाया जाता है, यानी दीवाने अर्ज बनाया जाता है। यहाँ पे मोहम्मद इनका जो बेटा होता है वो मंगोलियन से लड़ते वक्त मारा जाता है। बाद में कैकुबाद जो कि इनका ग्रैंडसन होता है यानी पोता होता है उसे बिठाया जाता है बारह सौ सत्तासी में, जिसे खलजी फैमिली के किसी नोबल के द्वारा मार दिया जाता है और खिलजी डायनेस्टी की स्थापना हो जाती है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम खिलजी डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे। तो आई होप आपको इससे थोड़ा मतलब कुछ ना कुछ आइडिया तो लगा ही होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.